Hi guys welcome to the channel Concept Clarity. आज का वीडियो है एक बहुत ही एक अच्छी poem है। poem का नाम है JOHN BROWN, ठीक है। ये isc English की poem है, तो इसको हम एनालाइज करेंगे line by line great detail में <clears throat> हिंदी में, ठीक है। चलिए लेट्स बिगिन। ये जो JOHN BROWN, पहली चीज़ें देखते हैं ऑथर के बारे में। JOHN BROWN जो poem है ये लिखी है बॉब डायलन ने, ठीक है। बॉब डायलन कौन है? ये अमेरिका के एक, एक म्यूजिशियन है, ठीक है। ये अमेरिकन म्यूजिशियन है, <clears throat> लिखते भी हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हो ये एक poem है, ये इन्हीं की poem है। 2016 में इनको नोबेल प्राइज़ मिला था लिटरेचर में, ठीक है। तो नोबेल प्राइज़ मिला हुआ है इनको लिटरेचर में। तो आप देख सकते हो काफ़ी टैलेंटेड व्यक्ति हैं ये बॉब डायलन। और ये ज़्यादातर आप देखेंगे ये एंटी वॉर, ठीक है, वॉर के काफ़ी अगेंस्ट रहते हैं। ये वॉर के अगेंस्ट हैं और एक पैसिफिस्ट हैं। पैसिफिस्ट कौन होता है? पैसिफिस्ट वो होता है जो वॉर के अगेंस्ट होता है, ठीक है, लड़ाई के, वॉयलेंस के, वॉर के, इन चीज़ों के अगेंस्ट रहता है। तो इनका काफ़ी वर्क जो अगर आप टाइम मिले आप <clears throat> कभी यूट्यूब पे या गूगल पे देखना बॉब डायलन के बारे में, तो इनके जो लिरिक्स भी हैं, जो इनके गाने भी हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग डीप फिलोसफिकल मीनिंग रखते हैं, <clears throat> ठीक है। तो ये तो था थोड़ा सा ऑथर के बारे में। अब देखते हैं JOHN BROWN ये इन्होंने लिखा क्यों है। JOHN BROWN ये जो poem है पूरी, थोड़ा सा बैकग्राउंड समझ लो, ये एक सोल्जर के ऊपर है, ठीक है। तो एक सोल्जर है, अब किस कंट्री का है तो ये तो यहाँ मेंशन नहीं किया, बट ऑब्वियसली अगर, अ, जो ऑथर है वो अमेरिका के हैं तो कहीं ना कहीं ये अमेरिकन सोल्जर के बारे में ही लिख रहे हैं। तो JOHN BROWN इस poem का सोल्जर है, ठीक है। तो मेन कैरेक्टर यही है इस पूरे poem में, JOHN BROWN, ठीक है। तो ये एक सोल्जर है और ये जा रहा है वॉर के लिए, ठीक है, वॉर में लड़ने के लिए जा रहा है। तो जो <clears throat> इसकी मदर है वो बहुत खुश होती है इस चीज़ को देख के कि भैया लड़का मेरा वॉर करने जा रहा है, तो बड़ा ना एकदम गर्व से, बहुत प्राइड से वो इस चीज़ को खुशी मनाती है कि मेरा लड़का लड़ाई करने जा रहा है, वॉर में जा रहा है, ठीक है। तो ये कहानी इसी के ऊपर है पूरी जो poem है कि JOHN BROWN जाता है, वॉर लड़ता है, फिर वापस आता है। तो जब वापस आता है तो कैसे, जब ये वापस आता है तो उसकी पर्सनैलिटी पूरी चेंज हो जाती है और जो इसका परसेप्शन है ना JOHN BROWN का वॉर की तरफ, वो भी चेंज हो जाता है। तो अब हम देखेंगे लाइन बाय लाइन की कैसे स्टार्टिंग में इसका क्या परसेप्शन था, JOHN BROWN की पर्सनैलिटी क्या थी, जब ये वॉर से बाद में वापस आता है तो उसकी क्या पर्सनैलिटी होती है, और जो उसका आउटलुक है, जो उसका थॉट प्रोसेस है वॉर की तरफ, वो भी चेंज हो जाता है, ठीक है। वॉर को जैसा ये देखता था ना पहले, वॉर पे जाने से पहले इसका जो आउटलुक था वॉर की तरफ बहुत अलग था, थिंकिंग प्रोसेस बहुत अलग था, लेकिन जब ये वॉर लड़के वापस आता है तो उसका जो थॉट प्रोसेस है वॉर को लेके बिल्कुल चेंज हो जाता है, ठीक है। तो उसी के अराउंड कहानी है पूरी, ये जस्ट poem है। तो अब देखते हैं, John Brown went off to war to fight on a foreign shore. His mama sure was proud. He stood straight and tall in his uniform and all. His mama's face bo- broke out all in a grin. Oh son, you look so fine. I'm glad you are a son of mine.
अब क्या इसमें बता रहे हैं कि JOHN BROWN कहीं फॉरेन लैंड पे लड़ने के लिए जा रहा है। ऑब्वियसली जब वॉर करने जाते हो तो कहीं आप बाहर ही जाते हो, ठीक है। तो ये लड़ने जा रहा है किसी दूसरी कंट्री में, किस कंट्री में जा रहा है मेंशन नहीं है। इसकी मम्मा जो मॉम होती हैं JOHN BROWN की, बड़ी प्राउड फील करती हैं कि लड़का मेरा बहादुर है, लड़ने जा रहा है, एक सोल्जर है, ठीक है। और जो JOHN BROWN है ना, ये भी बड़ा प्राउड फील करता है कि मैं एक सोल्जर हूँ और मैं लड़ाई करने जा रहा हूँ। वॉर को लेके ना इसके अंदर भी एक, इसमें ये दिखाया गया है, ऑथर कह रहा है कि वॉर को लेके ना लोग बहुत ग्लोरी फील करते हैं। लोग बड़ा ना वॉर को एक मैचो बिहेवियर से लिंक करा जाता है कि अगर आदमी लड़ने जा रहा है, वॉर पे जा रहा है तो बड़ी ग्लोरी की बात है, बहुत बड़ी बात है, और इसको आइडियलाइज किया जाता है इन चीज़ों को, वॉर पे जा रहे हो आप, और इसको बहुत मैचो माना जाता है कि एक आदमी वॉर करने जा रहा है तो बड़ा मैचो है, ठीक है, बहुत मैस्कुलिन ट्रेट माना जाता है। तो यहाँ पे ये दिखा रहे हैं JOHN BROWN भी ना बड़ा, he stood straight and tall in his uniform and all, तो बड़ा एकदम ये भी बड़ा प्राइड में एकदम सीधा खड़ा होता है, ठीक है, बड़ा खुश सा होता है, बड़ा इसके अंदर भी एक ना एक अहंकार होता है कि मैं लड़ने जा रहा हूँ, ठीक है, मैं बड़ा मैचो हूँ और मैं बहुत भारी एक बहुत बड़ा काम करने जा रहा हूँ मैं, ठीक है। तो स्टार्टिंग में आप देखो JOHN BROWN का जो थॉट प्रोसेस है वॉर को लेके ना वो बहुत अलग है। यहाँ पे ये है कि वो वॉर को बहुत बड़ी चीज़ मानता है, वो मानता है कि वॉर करना बहुत बड़ी बात है, मैचो बात है, वॉर के फील्ड में जाके अपने एनिमी को मारना या वहाँ पे अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस करना, ये सब चीज़ें बहुत बड़ी हैं और बहुत ग्लोरी है, ठीक है, ये बहुत बड़ी चीज़ है, बड़े मुश्किल से मिलता है किसी को मौका ऐसा करने का, ठीक है, वॉर लड़ने का। तो ये शुरू में इस जो उसका आउटलुक है वॉर की तरफ वो बड़ा ना पॉजिटिव है, बड़ा अच्छा दिखाया गया है वॉर को कहीं ना कहीं ये भी इंटरनली सपोर्ट कर रहा है। तो माँ भी इसकी बहुत प्राउड फील करती है। तो ममा इसकी जो होती है, इस mama's face broke out in a grin, grin मतलब एक स्माइल, तो माँ भी इसकी स्माइल करती है, मुस्कुराती है, ठीक है, और कहती है कि अपने लड़के से, ओ son you look so fine, I am glad you are a son of mine, कि मतलब लड़का की जो मेरे जो तुम लड़के हो बड़े ही बढ़िया लग रहे हो, मतलब एकदम लड़ने वड़ने जा रहे हो, बड़ा सही लग रहा है मुझे, और मुझे बड़ी प्राउड फील हो रहा है कि तुम मेरे लड़के हो, ठीक है, क्योंकि भैया तुम लड़ने जा रहे हो, वॉर करने जा रहे हो, तुम तो एक बहादुर हो, बड़े ही मैचो हो, ठीक है, तो मुझे भी बड़ा प्राइड फील हो रहा है, प्राउड फील हो रहा है कि तुम मेरे लड़के हो। तो ये माँ बोलती है लड़के से, JOHN BROWN से, you make me proud to know you hold a can, do what the captain says, lot of medals you will get and we will put them on the wall when you come to home. वो माँ कहती है कि भैया मुझे बड़ा प्राउड फील होता है कि तुम मेरे लड़के हो, और जैसा तुम्हारा कैप्टन बोले, ठीक है, क्योंकि JOHN BROWN अभी यहाँ मालूम पड़ रहा है कि आर्मी में, ठीक है, तो वो कहती है कि आर्मी में जो भी तुम्हारा ऊपर जो तुम्हारा बॉस है, तो जो भी तुम्हारा बॉस तुम्हें बोले तुम वैसा ही करना, ठीक है, और अगर तुम वैसा ही करोगे तुम्हें बहुत सारे मेडल्स मिलेंगे, मुझे पक्का श्योर शॉट है कि तुम बड़े ही बहादुर हो और तुम एनिमी को मार दोगे, ठीक है, और तुम्हें बहुत सारे मेडल्स मिलेंगे, और जब तुम वापस आओगे तो वो सारे मेडल्स को ना हम दीवार पे लगाएँगे, घर की दीवार पे, ठीक है। तो मेडल्स मोस्टली लोग कहाँ लगाते हैं, वॉल पे लगाते हैं। तो ये कहीं ना कहीं यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है इस पैराग्राफ में कि माँ भी बड़ी खुश है, लड़का तो खुश है ही, लड़का तो वॉर को आइडियलाइज करता ही है, लड़का तो मानता ही है कि वॉर एक बहुत ही बड़ी चीज़ है, बड़ी महान चीज़ है, बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक है, बड़ा मौका मिल रहा है, महान है हम लोग कि हमें लड़ने का मौका मिल रहा है। तो JOHN BROWN तो मानता ही है, इसकी माँ भी ये मानती है।
माँ भी कहती है कि तू जब लड़के आ जाएगा ना तो मेडल लेके आएगा, मेडल हम दीवार पे लगाएँगे इस तरीके से। तो वो भी बड़ा बढ़ा चढ़ा के इस तरीके से खुश होके बोलती है। तो यहाँ पे ही है। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> फिर as that train, old train pulled out, John's ma began to shout, telling everyone in his in the neighborhood that my son that you know about that's about to go, he's a soldier now, you know. अब फिर ये जो JOHN BROWN होता है चला जाता है, ट्रेन व्रेन होती है चला जाता है। और जैसे ही ये जाता है तो उसकी जो माँ होती है वो बोलती है कि मेरा लड़का सोल्जर है, ठीक है, अब ये जा रहा है, अब देखो मतलब वॉर लड़ने जा रहा है, कितनी बड़ी बात है, ठीक है। तो ये क्या कि JOHN BROWN चला जाता है। She made well sure her neighbors understood. She got a letter once in a while and her face broke out into a smile and she showed them to the people from the next door. अब क्या होता है भाई, लड़ने चला जाता है JOHN BROWN तो लेटर वेटर लिखता था वहाँ से, ठीक है। और जब भी लेटर आता था तो जो उसकी माँ थी ना वो लेटर सबको दिखाती थी, पूरी मतलब सोसाइटी थी सब जगह दिखाती थी, पूरी कॉलोनी में जहाँ पे भी रहती थी, नेबरहुड में सबको, रिलेटिव्स को, आसपास वाले नेबर्स को कि देखो लड़के ने मेरे वहाँ लड़ाई कर रहा है, वहाँ से मुझे लेटर लिखता है, ठीक है, देखो देखो लड़का मेरा बहादुर है, सोल्जर है, वॉर कर रहा है, वहाँ से मुझे लेटर लिख रहा है। तो बड़ी इस चीज़ को लेके बहुत प्राउड फील करती थी, ठीक है। And she bragged about her son with his uniform and gun, ठीक है। ब्रैग मतलब होता है बढ़ाई करना, ठीक है, बढ़ा चढ़ा के बोलना किसी के बारे में, ठीक है, जैसे हम लोग नहीं करते बढ़ा चढ़ा के बोलते हैं अपने बारे में कि हम ये हैं, हम वो हैं, ऐसे हैं, तो ऐसे ही। तो उसकी माँ ब्रैग करती है, बढ़ा चढ़ा के बोलती है अपने लड़के के बारे में कि भैया देखो यूनिफॉर्म है, गन है, मतलब उसके बारे में बातें करती है कि मैं लड़के की ऐसी यूनिफॉर्म है, मेरे लड़के के पास ऐसी गन है, मेरा लड़का इतना बहादुर है, मेरा लड़का ये है, ऐसे है, ठीक है। तो उस तरह से ये भी बढ़ा चढ़ा के बोलती है, अपने लड़के के बारे में बात करती है। तो इसको कहीं ना कहीं जो मदर है इसकी भी ईगो को बूस्ट मिलता है कि इसका सन जो है इतना महान है, ठीक है। And all these things you should you called a gold old fashion war, oh gold old fashion, good old fashion war, then the letter ceased to come, ठीक है। अब ये बोल रहे हैं कि <clears throat> शुरू शुरू में तो बड़ा लेटर वेटर आते हैं, ठीक है, वॉर के बारे में, तो वॉर को उन्होंने ओल्ड फैशन बोला हुआ है, तो वॉर के बारे में आते हैं स्टार्टिंग में, लेकिन बाद में क्या होता है धीमे धीमे लेटर आने कम हो जाते हैं, फिर लेटर आते ही नहीं है। एक टाइम के बाद जो JOHN BROWN है वो अपनी मदर को लेटर लिखता नहीं है, लेटर आने बंद हो जाते हैं, ठीक है। For a long time they did not come, they cease to come about ten months और मोर, मतलब दस महीने के आसपास हो जाते हैं, लेटर आने बंद हो जाते हैं। Then a letter finally came saying go down and meet the train, your son is coming home for from the war. फिर फाइनली दस महीने तक कोई लेटर नहीं आता, दस महीने के बाद फिर एक लेटर आता है। उस लेटर में क्या लिखा होता है कि भैया आ जाओ, तुम्हारा लड़का वापस आ रहा है, उससे मिलने के लिए आ जाओ, ठीक है, ट्रेन से आ रहा है, मिलने के लिए आ जाओ। माँ भी बड़ी खुश होती है, लड़का वापस आ रहा है भैया, वॉर से आ रहा है, ठीक है। अब जब ये मिलने जाती है <clears throat> अपने लड़के से, तो ये बड़ी हैरान होती है लड़के को देख के।
क्योंकि अब आप देखो यहाँ पे ट्विस्ट आ जाएगा, लड़का वॉर से वापस आ गया है। आपने देखा ना दस महीने के आसपास का टाइम हो गया था, दस महीने लगभग साल भर हो चुका था, साल भर से ये वॉर में था, वॉर से वापस आता है। अब जब आप देखोगे जब ये वॉर से वापस आया ना तो उसका जो थॉट प्रोसेस है वॉर को लेके बिल्कुल चेंज हो जाएगा। जो स्टार्टिंग में था ना poem के और अब जो एंड में आ रहा है बिल्कुल डिफरेंट है। अब JOHN BROWN की पूरी पर्सनैलिटी ही चेंज हो गई है। जैसा वो पहला सोचता था ना वॉर को लेके ग्लोरी है, वॉर बड़ी महान चीज़ है, अब वो ऐसा नहीं सोचता, अब चेंज हो गया वो। अभी देखोगे आप, माँ उससे मिलने जाती है। अब जब माँ देखती है तो देखो उसका कैसा है, JOHN BROWN अब कैसा हो गया, यहाँ डिस्क्राइब किया है। Oh his face was all shot up and his hands were all blown off and he wore a metal brace around his waist. उसका जो चेहरा होता है ना वॉर में, वॉर में लड़ाई होती है, बम बम फटते हैं, गोलियां चलती हैं, तो पूरे चेहरे पे एकदम गोलियों वोलियों के निशान होते हैं। जो हाथ होता है उसका पूरा हाथ उड़ गया था, बम बम फटा था तो हाथ पूरा उसका खराब हो गया, पूरा हाथ उसका उड़ गया, ठीक है। और अब उसने जो वेस्ट है इसके अराउंड ना एक मेटल का ब्रेस पहना हुआ है। मेटल ब्रेस मतलब समझ लो एक बेल्ट पहनी हुई थी मेटल की, ताकि वो सीधा खड़ा रह सके। तो कहीं ना कहीं जो उसकी स्पाइन है, जो उसकी बैक की मसल्स हैं, वो सब भी खराब हो गई थी वॉर की वजह से। लड़ाई में तो ऑब्वियसली डैमेज तो होता है, डिस्ट्रक्शन तो होता ही है बहुत। तो ये दिखाया गया है। He whispered kind of slow in a voice she did not know while she couldn't even recognize his face. अब वो जो ये एक्चुअल में इसका ना फेस भी खराब हो जाता है, फेस खराब हो जाता है। मैंने बोला ना बुलेट से इसके बहुत ज़्यादा चेहरे पे, स्टार्टिंग में यहाँ लिखा हुआ है पहली लाइन में कि जो चेहरा है पूरा खराब हो गया था। अब चेहरा खराब हो गया था तो बोल नहीं पाता, ठीक से बोल नहीं पाता, बहुत स्लोली बोलता है, बहुत धीरे से बोलता है। चेहरा पूरा डैमेज हो गया था, चेहरे पे बहुत इंजरीज थी। अब वो इतना धीमे बोलता है, इसकी माँ पहचान ही नहीं पाती कि आवाज़ ही नहीं पहचान पाती कि ये मेरे लड़के की आवाज़ है। और चेहरा भी इतना ख़राब हो चुका था क्योंकि चेहरे पे इतने ज़्यादा गोलियां लगी थी, इतना डैमेज हो गया था वॉर की वजह से कि माँ अपने लड़के का चेहरा ही नहीं पहचान पा रही थी। फिर ये बोलती है, O Lord not even his face, oh tell me my darling son, praying pray tell me what they had done, how is it you come to be this way. वो फिर अब माँ कहती है लड़के से, ठीक है, JOHN BROWN से कि ये क्या हुआ तुम्हारे चेहरे को, प्लीज़ मुझे बताओ मेरे डार्लिंग सन, मुझे बताओ ऐसा क्या हो गया, जो एनिमीज थे उन्होंने तुम्हारे चेहरे के साथ ऐसा क्या कर दिया कि मैं तुम्हारा चेहरा ही नहीं पहचान पा रही हूँ। अब आ रहा है, he tried his best to talk about but his mouth could hardly move and the mother had to turn her face away. अब वो जो JOHN BROWN है ना, जब मदर उसको बोलती है बताओ क्या हुआ, तो वो बोलने की कोशिश तो करता है बट उसका चेहरा इतना खराब हो गया था, इतना डैमेज हो गया था वॉर से कि वो बोल ही नहीं पा रहा था, उसकी आवाज़ ही नहीं निकल पा रही थी। कोशिश कर रहा था लेकिन फिर भी नहीं बोल पा रहा था। और चेहरा इतना ज़्यादा खराब हो गया था कि माँ चेहरे को देख नहीं पा रही थी, उसको मुंह अपना उधर करना पड़ा मदर को, ठीक है, इतना डैमेज हो गया था चेहरा, पहचान नहीं पा रही थी बिल्कुल। अब देखिए, don't you remember ma when I went off to a war, you thought it was the best thing I could do, I was on the battle ground, you were home acting proud, you wasn't there standing in my shoes. अब देखो यहाँ से अब पूरा चेंज हुआ। अब यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है जो JOHN BROWN है उसका पूरा आउटलुक ही चेंज हो गया है वॉर की तरफ, ठीक है। वो कह रहा है कि <clears throat> जब मैं हे मम, अपनी मदर को बोल रहा है, हे मदर, ठीक है, जब मैं वॉर पे जा गया था तो, तो उस टाइम तो तुम भी ये सोचते थे कि बहुत बढ़िया काम करने जा रहा है, बड़ा ही महान काम करने जा रहा है, कि मैं वॉर करने जा रहा हूँ तो इससे बड़ी कोई चीज़ ही नहीं है, तुम ऐसा सोचती थी, ठीक है। मैं तो लड़ाई कर रहा था बैटल ग्राउंड में, मैं तो वहाँ बैटल ग्राउंड में लड़ाई कर रहा था और तुम जो घर पे थी, तुम बड़ा अपने आप को प्राउड फील कर रही थी, सबको जा जाके बोलती थी, लड़का मेरा सोल्जर है, लड़का मेरा ये है, लड़का मुझे लेटर लिख रहा है, लड़का मेरा वॉर कर रहा है, ठीक है? तो तुम अपनी ईगो बूस्ट कर रही थी, तुम अपने आप को बहुत प्राउड फील कर रही थी, ठीक है? <clears throat> लेकिन रियलिटी वो वैसी नहीं है जैसा कि तुम और मैं सोच रहे थे। स्टार्टिंग में तो JOHN BROWN ये सोचता था वॉर बहुत अच्छी चीज़ है। तो अब ये बताना शुरू करेगा कि मम्मी, जो मदर, ये वॉर बहुत ख़राब चीज़ है, जैसा मैं और तुम सोचते थे ना वैसा नहीं है वॉर, ठीक है? अब रियलिटी सामने आएगी, देखिए। Oh and I thought when I was when I was there God what I am doing here. अब वो कह रहा है कि जब मैं बैटल फील्ड पे था ना, जब मैं लड़ाई लड़ रहा था, तो मैंने सोचा वहाँ पे जाके, जब मैं लड़ाई कर रहा था इतना, अब जब वॉर फील्ड में देखो जब ये गया ना, तब उसको रियलिटी दिखाई दी। हम लोग सब बहुत आइडियलाइज करते हैं कि वॉर होना चाहिए, ये होना चाहिए, वॉर बड़ी महान चीज़ है, ग्लोरी है, लेकिन अब वो बता रहा है कि जब रियलिटी आती है ना सामने, जब ये वॉर करने गया, तब इसने इसको रियलाइज हुआ कि ये मैं क्या कर रहा हूँ, इतना डिस्ट्रक्शन। तो अब इसे समझ में आया कि वॉर बहुत बेकार चीज़ है, वॉर बहुत ही ज़्यादा अगली चीज़ है। अब इसको रियलाइजेशन हुआ जब ये बैटल फील्ड में गया ना JOHN BROWN, तब इसको समझ में आई ये बात, ठीक है। I am trying to kill somebody और die trying, but the thing that scared me the most was when my enemy came close and I saw that his face looked just like mine, oh Lord, just like mine. अब वो बोल रहा है, अब देखो, अब वो बता रहा है बैटल फील्ड में मैं क्या कर रहा था, या तो मैं <clears throat> किसी को मारने की कोशिश कर रहा था या अपने आप को बचा रहा था, ठीक है, <clears throat> और पूरा मेरा फोकस था मैं किसी ना किसी को मार दूं, या तो किसी को मारते हुए मर जाऊं। तो यही करता है आदमी वॉर में। आप वॉर में क्या करते हो आप? वॉर में इंसान यही करता है, या तो उसे मारेगा या फिर पूरी जान लगा देगा कि उसे मारना ही मारना है, और खुद भी खुद खुद भी मर सकता है, ठीक है। डाई ट्राइंग का मतलब है या तो उसे मारो या उसको मारने के चक्कर में खुद भी मर जाओ। <coughs> तब तक उसको कोशिश करते रहो सामने वाले को मारने की, जब तक तुम मर नहीं जाते, तब जब तक तुम्हारी सांस में सांस है तब तक तुम पूरी जान लगाते रहो कि सामने वाला मर जाए। पूरा यही, पूरे टाइम यही सोचते रहो, यही करते रहो कि सामने वाले को मारना है बस, कैसे भी करके। तो वो ये बता रहा है I am trying to kill somebody. अब वो बता रहा है तो मैं तो पूरी कोशिश यही कर रहा था कि मैं सामने वाले इंसान को मारूं, मैं अपने एनिमी को मारूं, बट सबसे बड़ी जो मुझे सरप्राइज हुआ वो ये हुआ कि जब मेरा एनिमी मेरे सामने आया और जब मैंने उसको देखा तो मुझे लगा यार तो मेरे जैसा ही है बिल्कुल। ये एनिमी तो जिसको मैं एनिमी समझ रहा हूँ और जि, जिसको मारने के लिए मैं पूरी जान लगा रहा हूँ, मैं पूरी ताकत लगा रहा हूँ, मैं, मैं अपने एनिमी को मारूँ, जिसके लिए मैं यहाँ इतने दूर आया हूँ वॉर करने, बट जब मैंने अपने एनिमी को देखता हूँ तो मुझे लगता है तो बिल्कुल मेरे जैसा ही है, बिल्कुल मेरे जैसा ही है, ठीक है। तो ये, ये इसका मतलब है, his face just look like mine, oh Lord just like mine, बिल्कुल मेरे जैसा ही है। तो मतलब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं अपने जैसे इंसान को मार रहा हूँ, वो भी किसी माँ का बेटा है, वो भी एक ह्यूमन बीइंग है, और मैं तो उसको जानता तक नहीं, कोई पर्सनल प्रॉब्लम तो है नहीं मेरी, लेकिन फिर भी मैं किसको मार रहा हूँ? मैं एक इनोसेंट इंसान को मार रहा हूँ, वो भी मेरी तरह इनोसेंट है, वो भी किसी माँ का सन है, ठीक है, वो भी किसी बीवी का हस्बैंड है, वो भी किसी बच्चे का बाप है, तो मैं एक, एक इनोसेंट ह्यूमन को मार रहा हूँ। तब उसको रियलाइज होता है कि वो कितनी बड़ी गलती कर रहा है वॉर में। वॉर अच्छी चीज नहीं है। And I couldn't help but think through the thunder rolling and stink that I was just a puppet in a play, and through the roar and smoke this string is a finally broke and a cannonball blew my eyes away. अब वो क्या कह रहा है, अब <clears throat> इसको ये चीज समझ में आई सोल्जर को, ये जो है JOHN BROWN ये कहता है कि अब मुझे ये चीज समझ में आ रही है कि मुझे तो एक प्लॉट में फैलाया गया है, फंसाया गया है, मुझे एक प्लॉट होता है ना, जैसे एक जाल में, वो कहता है मुझे तो एक जाल में फंसाया गया है, और मुझे जाल में फंसाया किसने है, जो ऊपर बैठे हुए लोग हैं, ठीक है। तो वो कह रहा है जो ऊपर बैठे हुए लोग हैं वो हम जैसे यंग मैन को जाल में फंसाते हैं और हमें लड़ने के लिए भेज देते हैं, ठीक है, और हम लोग सफर करते हैं। अब मुझे समझ में आया कि मुझे जाल में फंसाया गया है, ठीक है। वॉर अच्छी चीज़ नहीं है, वॉर को ज़बरदस्ती रोमांटिसाइज किया गया है, बड़ा चढ़ा के दिखाया गया है, वॉर बहुत मान है, तुम्हें मरना चाहिए वॉर में, या मारना चाहिए जाके वॉर में, वॉर में ग्लोरी है, वॉर के बाद ऐसा होगा, वॉर के बाद बहुत बड़ा तुम्हें वो मिलेगा, ठीक है। तो ये जो चीज़ें हैं वो कह रहा है कहीं ना कहीं गेम खेला गया है, माइंड गेम खेले गए हैं हमारे साथ, ठीक है। जो ऊपर बैठे हुए हैं उन्होंने हमें जाल में फंसाया है। तो उसको रियलाइज होता है कि वो तो ट्रैप में फंसा हुआ था, ठीक है, एक मेंटल ट्रैप क्रिएट किया गया था, ठीक है। अब जब वो सोच रहा होता है, तो जब वो बैटल फील्ड में खड़ा होकर चीज़ें सोच रहा होता है, तो एकदम से एक बम सा फटता है और उसकी जो आंखें होती हैं वो चली जाती हैं, ब्लाइंड हो जाता है, ठीक है। तो आप देखो कितनी ब्रूटल चीज़ है वॉर में, ब्लाइंड हो जाता है यहाँ पे। तो यह जो लाइन है ना, and cannon blind blew my eyes away, आंखें भी खो दी उसने। तो आप देखो वॉर की ब्रूटैलिटी समझ रहे हो आप, एक कितना ज़्यादा सीरियस है वॉर में। अब उसको रियलाइज हुआ कितनी ख़राब चीज़ है वॉर। उसका चेहरा ख़राब हो गया, उसका हाथ चला गया, उसकी आंखें चली गईं, उसका चेहरा ही इतना ख़राब हो गया, बोल नहीं पा रहा था, उसकी माँ पहचान ही नहीं पाई कि वही लड़का है, JOHN BROWN है। तो अब यहाँ पे हमें समझ में आ रहा है जो वॉर की बहुत हार्श रियलिटी है, ब्रुटैलिटी है, क्रूएलिटी है, ये चीज़ें निकल के आ रही हैं। अब JOHN BROWN एक अलग पर्सन बन चुका है बिल्कुल। अब वो वॉर को बहुत हेट करता है। स्टार्टिंग में तो वो भी बहुत उसको रोमांटिसाइज कर रहा था, बड़ा बड़ा मान रहा था कि वॉर बड़ी अच्छी चीज़ है, एकदम छाती निकाल के खड़ा हुआ था वो भी स्टार्टिंग में। स्टार्टिंग लाइन ऐसी है ना, बिल्कुल प्राइड में खड़ा था स्ट्रेट, लेकिन अब तो सीधा भी नहीं खड़ा हो पा रहा, उसकी जो लोअर बैक है पूरी टूट चुकी है, तभी तो उसने वहाँ वो बांध रखा है वेस्ट ब्रेस, उसने अपने कमर पे वो बांधा हुआ है मेटल का ब्रेस सीधे खड़े रहने के लिए। वॉर ने उसकी कमर तक तोड़ दिया, वो सीधा खड़ा भी नहीं हो पा रहा। तो वॉर ने इतना ज़्यादा डैमेज कर दिया, तो अब वो वॉर को हेट करने लग गया है। एंड तक आते आते poem के वॉर JOHN BROWN की पर्सनैलिटी पूरी चेंज हो गई है, जो स्टार्टिंग में थी अब वैसी पर्सनैलिटी नहीं है उसकी, एकदम अपोजिट हो गया है वो वॉर के, हेट करता है वॉर को, ठीक है। Finally last paragraph, and as he turned away to walk his ma was still in shock at seeing the metal brace that help him stand. अब जो अब फिर जब बात खत्म होती है फाइनली एंड में वो दूसरी तरफ मुड़ता है वापस, मतलब जाने के लिए कहीं, तो उसकी जो मदर होती है ना, वो देखती है लड़का तो जा रहा है, लेकिन वो अभी भी बड़े शौक में थी, वो समझ ही नहीं पाती यार ये मेरा लड़का है, हाथ चले गए, आंखें चली गई, बोल ही नहीं पा रहा, सीधा खड़ा नहीं हो पा रहा, ठीक है, मेटल ब्रेस, इसने अपने वेस्ट पे कमर के बेल्ट बांधी हुई थी मेटल की, सीधे खड़े रहने के लिए, सीधा खड़ा नहीं हो पा रहा था, इतना डैमेज हो गया उसकी बॉडी को, ठीक है। तो उसकी मदर बड़ी सरप्राइज थी, मेरे लड़के को हो क्या गया, ये तो पीछे अब लेटर दिखाती फिर रही थी, बहुत ज़्यादा प्राउड फील कर रही थी, लड़का मैं लड़ाई करने गया है, वॉर में गया है, ये गया है, वो गया है, सारे नेबर्स में, सारे रिश्तेदारों में। लेकिन अब जब इसने भी रियलिटी देखी, इसने कहा यार वॉर वैसी चीज़ नहीं है जैसा हम समझते हैं, वॉर तो बहुत ही खराब चीज़ है, अगली चीज़ है, डिस्ट्रक्टिव है, ह्यूमंस तो, ये तो ह्यूमैनिटी को ख़त्म कर देगा वॉर, ठीक है। As he turned to go, he called his mother close and he dropped his medal down into her hand. अब देखो, अब वो जब जा रहा होता है ना, तो माँ को बुलाता है कि मम्मी इधर आओ, और उसके हाथ में एक मेडल, मेडल पकड़ा देता है, ठीक है। तो अभी क्या मतलब लाइन, लास्ट लाइन बड़ी स्ट्रांग है, क्योंकि ये जो पूरी वॉर थी, ठीक है, तो जो पूरी वॉर थी स्टार्टिंग में मदर बोलती है ना कि तुम आओगे, लड़के आओगे और तुम वॉर से जीत के आओगे, तुम मेडल लेके आओगे, तो हम मेडल को घर पे लगाएंगे, चार लोगों को दिखाएंगे कि भैया कितनी बड़ी लड़ाई लड़ी है, मेडल मिला है इसको, इसको वॉर में मेडल मिला है, ठीक है, ईगो बूस्ट होती है ना इससे हमारी, तो वो वाली वो बता रहा है। तो वो अब वो कहता है, जब जा रहा होता है ना तो मदर को क्लोज बुलाता है और कहता है ये लो मेडल रख लो, ठीक है। तो एक्चुअल में यहाँ पे ये दिखाया गया है कि मेडल जो होता है, अब तो ये JOHN BROWN तो कंप्लीटली हेट कर चुका था, वो वॉर को, लड़ाई को, वायलेंस को, इन सबको हेट कर रहा है, उसकी पर्सनैलिटी पूरी चेंज हो गई है। और मदर को चाहिए था ना स्टार्टिंग में कि मेडल चाहिए, लड़का मेरा लड़ने जा रहा है, तो वो कहता है लो मदर अब तो मेडल रखो, ठीक है। तो मतलब कहानी अब यहाँ पे क्या कि एंड हो जाती है। यहाँ पे ये है निकल के आ रहा है पूरा पूरा कि जो वॉर है वो बहुत ही एक ब्रूटल अगली चीज़ है और फुल ऑफ डिस्ट्रक्शन है, इससे जान जाती है, बहुत सारे इनोसेंट लोगों की जान चली जाती है, और बिल्कुल भी हम सबको पूरी कोशिश करनी चाहिए कि कभी भी ऐसी कंडीशन ना हो, ठीक है, कभी भी ऐसी कंडीशन ना हो। और सिर्फ जैसे यहाँ पे दिया है लास्ट में, ठीक है, ये दिखाया गया है यहाँ पे JOHN BROWN जो है, <clears throat> JOHN BROWN के कैरेक्टर के थ्रू जो ऑथर हैं, ठीक है, बॉब डायलन, उन्होंने ये दिखाया है कि एक मेडल के लिए हम वॉर करते हैं, एक मेडल के लिए हम अपनी लाइफ भी सेक्रीफाइस करते हैं, हम ह्यू-, बहुत सारे ह्यूमंस को भी मार देते हैं, पूरी ह्यूमन लाइफ डिस्ट्रॉय कर देते हैं सिर्फ एक पीस ऑफ मेडल के लिए। वो क्या है? एक मेटल का पीस है। मेडल क्या होता है? एक मेटल का पीस होता है। तो सिर्फ एक मेटल के पीस के लिए हम ह्यूमन लाइफ ले रहे हैं, ह्यूमन लाइफ सेक्रीफाइस कर रहे हैं, तो ये कोई लॉजिकल और अच्छा स्टेप नहीं है। तो हम सबको, सारे ह्यूमंस को कोशिश करनी चाहिए हम पीसफुल रहें, हम प्यार से रहें, किसी भी फॉर्म में हमें कभी भी पूरी कोशिश करनी चाहिए कि हमें कभी भी वायलेंस ना करना पड़े, ठीक है। तो गाइज ये था वीडियो, बहुत अच्छी ये वो है। <clears throat> अगर आप देखेंगे poem, अगर आपको poem अच्छी लगी है तो काइंडली इसको सबके साथ शेयर करें, कमेंट करें और इस वीडियो को लाइक करें। Have a nice day, bye bye, take care.